Hey guys, welcome to psych Awareness. I hope आप सब बच्चों को तो फाइनली दिल्ली गवर्नमेंट ने वैकेंसीज रिलीज कर दी है। किसके अंदर? जो नेको के अंदर, नेशनल aids control ऑर्गेनाइजेशन के अंदर वैकेंसीज Counsellor की, मल्टीपल वैकेंसीज Counsellor की अलग अलग डिपार्टमेंट में। और ऐसा नहीं कि एक या दो पोस्ट है, हमेशा Psychology में आप सब कहते हैं कि एक प्लस दो पोस्ट आती, दो तीन पोस्ट है, बट इस बार जो पोस्ट है टोटल थर्टी प्लस पोस्ट है Counsellor की। गवर्नमेंट जॉब है, अच्छी जॉब है और आ, आगे जाके आपकी कंटिन्यू परमानेंट भी वैकेंसी हो जाएगी। लेकिन डिपार्टमेंट गवर्नमेंट है, आपको इसमें AIIMS, Safdarjung hospital, Bhimrao Ambedkar hospital और जितने भी गवर्नमेंट hospital हैं आपके दिल्ली के अंदर, उसके अंदर आपको काम करने का मौका मिलेगा एज अ Counsellor. तो काफ़ी रेप्यूटेड जॉब हो जाती है कि Psychology स्टूडेंट के लिए। और अगर आपने बी ए Psychology करी है, सिंपल, कोई एक्सपीरियंस नहीं है आपके पास, अगर आपने सिंपल बी ए Psychology करी है तो आप बी ए Psychology से इस फॉर्म को भर पाओगे, अच्छी वैकेंसी है। तो पी डी एफ को रीड करते हैं कौन कौन सी वैकेंसी है, कैसे आपको अप्लाई करना है, ठीक है। तो बात करते हैं पी डी एफ को रीड करने की एक बार कि कैसे आपको अप्लाई करना है। ये आप, ये रहा इसका पी डी एफ। तो पी डी एफ को रीड कर लेते हैं और सैलरी वगैरह के बाद जो बात है वो बाद में करेंगे। तो पहले बात करते हैं आपकी कौन कौन सी पोस्ट है, ठीक है। उसके बाद कर लेते हैं कि पोस्ट कैसी है, अप्लाई कैसे करना है आपको, ठीक है। तो जो पहली पोस्ट है उसकी बात करता हूँ कि देखो Counsellor की मल्टीपल पोस्ट है, अलग अलग डिपार्टमेंट पोस्ट है, मैंने आपको बताया है। तो पहले बात करेंगे Counsellor जो डिपार्टमेंट है ओ एस टी डिपार्टमेंट की, ठीक है, उसमें कौन सी वैकेंसी है। अगर आपने बैचलर डिग्री करी है Psychology से या फिर सोशल साइंस से तो आप इसमें अप्लाई कर पाओगे। आपको किसी भी एक्सपीरियंस की कोई नीड नहीं है। सिंपल अगर आपने सिंपल अगर आपने बी ए Psychology करी है तो आप Counsellor ओ एस टी में फॉर्म भर पाओगे। और अगर आपने कोई एक्सपीरियंस लिया है काउंसलिंग वगैरह का तो आपको इसमें जो है वो प्रेफरेंस मिलेगी। बस अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो प्रेफरेंस मिलेगी, अगर नहीं भी एक्सपीरियंस तो भी बी ए Psychology के बेसिस पर इस फॉर्म को आप भर पाओगे, ठीक है। अब बात करते हैं नेक्स्ट पोस्ट की, जो है आपका Counsellor, जो है आपका Counsellor आई सी टी सी, ठीक है। इसमें कौन सी पोस्ट है, आपने एम ए या एम एस सी करी हो Psychology से या फिर डिप्लोमा करा हो Psychology में तो आप इस फॉर्म को भर पाओगे। आपके पास वन ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए किसी भी एनजीओ में एच आई वी के अंदर। मैंने आपसे पहले भी कहा है, आ, अपना जो है एक्सपीरियंस बनवा लो, क्योंकि इस फॉर्म की जो लास्ट डेट है वो आठ अप्रैल है। तो आपके पास पूरा एक महीना है और एक महीने के अंदर आप किसी भी एनजीओ, जो भी आपका आपके आसपास NGO H I V AIDS पर, वहाँ से एक्सपीरियंस बना लो। इससे पहले भी बच्चों ने एक्सपीरियंस अपना बनाया है, जो डब्ल्यू सी डी में फॉर्म भरा उन्होंने उन्होंने एक्सपीरियंस बनाया और आज वो Counsellor as a W C D में Counsellor अपॉइंट है। तो मैं आपको बता दूंगा कि कैसे आपका एक्सपीरियंस बनेगा, आपको टेलीग्राम में बता दूंगा मैं आपको। बट आपके पास आसपास जो भी एनजीओ होगा वहाँ से आप वन ईयर का आफ्टर पीजी वन ईयर का अपना एक्सपीरियंस बना लेना, या आफ्टर यूजी, ठीक है, वन ईयर का Counsellor का एक्सपीरियंस एक्सपीरियंस बना H I V N G O या फिर हेल्थ सेक्टर में जो भी एनजीओ काम कर रहा है वहाँ से एक्सपीरियंस बना लेना, क्योंकि अच्छी पोस्ट है, आपको भरना चाहिए, ठीक है। अगर आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है तो भी आप फॉर्म भर सकते हो, आपको कॉल आ जाएगा इंटरव्यू के लिए, ठीक है। अगर एक्सपीरियंस नहीं भी है तो भी भर सकते हो फॉर्म को, अगर है नहीं है तो बना लो, अगर नहीं बनाना चाहते तो उसके बिना भी फॉर्म भर सकते हो। तो एम एम एस सी करिए Psychology से तो फॉर्म भर पाओगे, और अगर एम एम एस सी नहीं करी नहीं करी आपने तो आपने ग्रेजुएशन करा हो Psychology से तो आपका तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए ओ एस टी Counsellor के लिए। अब बात करता हूँ अगला कौन सी है, अगली है Counsellor इन एस टी आई। देखो अलग अलग डिपार्टमेंट, अब है S T I sexual transmission infection, ठीक है, इसके अंदर भी वैकेंसी है Counsellor की। अलग अलग Counsellor को अलग अलग काम करने पड़ेंगे, काम बताऊंगा क्या क्या काम होंगे आपके, ठीक है। इसमें इस पर भी आपने एम एम एस सी करी हो Psychology से, या फिर डिप्लोमा करा हो Psychology में, या फिर एम एस डब्ल्यू करी हो, एम एस सोशोलॉजी करी हो, तो फॉर्म भर पाओगे। वन ईयर का एक्सपीरियंस मांगा है मिनिमम इसमें हेल्थ सेक्टर में, S T I and R T I and H I V के अंदर। और अगर एम एम एस सी नहीं करी तो आपने बी ए Psychology करी हो और आपके पास तीन साल का क्या हुआ एक्सपीरियंस हो काउंसलिंग में किसी भी H I V N G O में, तो आप फॉर्म भर पाओगे। और अगर एम एम एस सी करी है तो वन ईयर का एक्सपीरियंस चल जाएगा, ठीक है। और एक्सपीरियंस नहीं भी है तो अभी फॉर्म भर लेना, आपको कॉल आ जाएगी इंटरव्यू के लिए। उसके बाद है Counsellor इन ब्लड बैंक, आपने एम ए एम एस सी करी हो Psychology से या फिर सोशोलॉजी से या फिर एम एम एस सी या फिर एम एस डब्ल्यू करो तो भी फॉर्म भर पाओगे, ठीक है। और क्या चीज़ें है इसमें, और इसमें आपसे मांगा है टू ईयर का एक्सपीरियंस आपसे इसमें मांगा गया है। और उसके बाद Counsellor की पोस्ट नहीं है। अब आपकी एज कितनी है बताऊंगा, पोस्ट बहुत सारी है वीडियो में एंड तक, क्योंकि ऐसा नहीं है तीस से तीस से ऊपर पोस्ट इसमें टोटल है, ठीक है। बात करेंगे सैलरी वगैरह भी, सैलरी भी सही है इसमें, आपको ज्वाइनिंग कितनी मिलेगी। तो आपकी एज लिमिट है, आप लास्ट बासठ से पैंसठ साल, सिक्सटी टू से सिक्सटी फाइव ईयर तक फॉर्म भर पाओगे, अट्ठारह से बासठ साल तक फॉर्म भर पाओगे आराम से, ठीक है। तो ये चीज़ तो कोई दिक्कत है नहीं आपको इसमें। आपका इसमें डायरेक्ट क्या होगा, इंटरव्यू होगा, आपको रिटन एग्जाम इसमें नहीं होना है। अब बात करते हैं आपकी कितनी पे स्केल वगैरह रहेगी सैलरी। तो जो वैकेंसी निकल के आई है वो कहाँ से आई है, वो Delhi state aids control society, government of N C T of Delhi, जो है आपका नेको, नेशनल एड्स, जो कि इसके अंदर आपका नेको नेशनल aids control organisation के अंदर आपका ये आता है, Delhi state aids control society. इसमें आपकी govt job आपकी है, ठीक है। आगे ये अच्छी पोस्ट है। शुरू में क्या रहेगा, आपका कॉन्ट्रैक्ट बेसिस रहेगा, आपका ये नहीं कि आपको दो साल के कॉन्ट्रैक्ट रहेंगे, नहीं, आपका कॉन्ट्रैक्ट परमानेंट है, यानी साठ साल तक की भी आपको कॉन्ट्रैक्ट रह सकता है। तो आपके परफॉर्मेंस को अकॉर्डिंग आपके year by year by year आपका जो कॉन्ट्रैक्ट इंक्रीज होता रहेगा और ईयर बाई ईयर आपकी जो इसमें सैलरी भी इंक्रीज होती रहेगी, ठीक है, ऐसा भी इसमें है। अब बात करते हैं सैलरी वगैरह क्या है। देखो आपको ज्वाइनिंग सैलरी काफ़ी कम रहती है, बट आपको ये ज्वाइन सैलरी पे देखा, सैलरी को ध्यान मत दो, इसको ज्वाइन करना चाहिए आपको, ठीक है, क्योंकि इसमें आपको बहुत अच्छा एक्सपीरियंस मिलता है। तो जो पहली पोस्ट है बी ए Psychology के बेसिस पर ओ एस टी Counsellor की, उसमें सैलरी तेरह हज़ार है और पोस्ट है दो। उसके बाद जो एम ए Psychology के बेसिस पर है Counsellor एस सी टी सी, उसमें तेरह हज़ार सैलरी है और पोस्ट है चौबीस, काफ़ी ज़्यादा पोस्ट है, इतनी पोस्ट आती नहीं है, आपको ही पता है एक दूसरे ऊपर पोस्ट नहीं आती। उसके बाद Counsellor है एस टी आई, सैलरी तेरह हज़ार रुपये, पोस्ट है तीन। फिर counselor in blood bank, salary तेरह हज़ार और पोस्ट है चार। टोटल आपकी थर्टी फोर प्लस पोस्ट है। कितनी टोटल कितनी है, थर्टी फोर प्लस पोस्ट है। काफ़ी मुश्किल से इतनी पोस्ट में देखने को मिलती है, क्योंकि W C D D triple S B ने पचासी पोस्ट दी सेंट्रल गवर्नमेंट की D triple S B counsellor में, बट ये तो जो नेको ने दी है थर्टी फोर प्लस पोस्ट दी है, वो भी आपसे फ्रेशर ही मांग रहा है बी ए Psychology के बेसिस पर। तो फॉर्म भर सैलरी कम है, ये मत देखना, सैलरी मैंने कहा आपसे ईयर बाई ईयर इंक्रीज होगी। ज्वाइनिंग तेरह है तो पंद्रह का अकॉर्डिंग आपको मिलेगी मंथली।
और काम आपका सिंपल, आपको अंदर हॉस्पिटल में बैठ के आपको सिर्फ काउंसलिंग करनी है। तो काउंसलिंग नहीं भी आती तो सिखा देंगे, ठीक है। काफ़ी ईजी काम होता है, मैं बता रहा हूँ आपको। इसमें सिंपल आप, आपको काउंसलिंग अगर आपको नहीं भी आती तो भी आप फॉर्म भरना। आपको सिंपल जो एच I V patient है उससे सिर्फ बात करनी है कि वो दवाई सही टाइम से ले रहे हैं, वो मेडिसिन टाइम से नहीं ले रहे हैं, उनकी उनकी उससे पहले क्या हेल्थ थी, हेल्थ अभी ठीक हुई नहीं हुई, भाई इतना ही काम होता है काउंसलिंग का एच I we के अंदर, और ज़्यादा काम नहीं होता। इस बता दूँ आपको, आपको डरना मत कि काउंसलिंग करनी पड़ेगी, नहीं, बहुत ईजी काउंसलिंग होती है। सिंपल आपको बात करनी है, बस इतना काम करना है, ठीक है। अब फॉर्म भरना कैसे है उसके बाद कर लेता हूँ मैं आपको क्या क्या चीज़ें हैं फॉर्म भरने के लिए। तो फॉर्म भरने की जो लास्ट डेट है वो है आपकी कितनी, आठ अप्रैल। आठ अप्रैल तक फॉर्म भरना है। मैंने कहा आठ अप्रैल लास्ट डेट है, एक महीना, एक महीने के अंदर अगर कोई एन जी ओ है आसपास तो वहाँ से वन ईयर का सर्टिफिकेट बना लो, after U G after P G counselling का, ठीक है, H I V N G O से। आपको क्या करना है, आपको अपना एप्लीकेशन फॉर्म भरना है। देखो complete application form with biodata along with the self attested copy, सारे डॉक्यूमेंट लगाने हैं और साथ में दो पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ भी लगाने हैं और उसके बाद सबमिट कर देना है project director Delhi state AIDS control society को आपको इसमें सबमिट कर देना है, ठीक है। इतना आपका ये पूरा डॉक्यूमेंट यू नो जो दिया है नोटिफिकेशन वो है। बाकी मैं दिखाता हूँ आपको कहाँ से मिलेगा आपको। अब जब जाओगे वेबसाइट में तो वेबसाइट लिंक डिस्क्रिप्शन में दूंगा, ये वेबसाइट है, ठीक है। इंट्रोडक्शन देखो, वेबसाइट है पूरी है। अब वेबसाइट के नीचे यहाँ देखो, यहाँ देखो, यहाँ आ रहा है वैकेंसी एंड रिजल्ट, यहाँ जाओगे आप इसके अंदर तो इसके अंदर आपको मिल जाएगी वैकेंसी, ठीक है। मैं आपको दिखा दूंगा, ठीक है। ये देखो ये आ गई, तो इसमें अलग अलग पोस्ट आपकी इसमें है, ठीक है। तो अगर आप क्लिक करोगे एप्लीकेशन फॉर्म के अंदर, एप्लीकेशन फॉर्म कहाँ पर देख लीजिएगा इसका एप्लीकेशन फॉर्म कहाँ पर है इसका, ठीक है। तो अभी चल नहीं रही वेबसाइट, तो ठीक है। तो एप्लीकेशन में दिखा दूंगा आपको, मैं डिस्क्रिप्शन से लिंक दे दूंगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर लेना। जो वैकेंसी है आपकी कहाँ से आई है मैं आपको बता दी वैकेंसी कहाँ है आपको, Delhi state AIDS control society से ऑल इंडिया से अप्लाई कर पाओगे इसमें, ठीक है। सैलरी कम है बट मंथली आपकी ईयरली आपकी इंक्रीज होगी, अच्छी पोस्ट है, रिटन एग्जाम होगा डायरेक्ट, कोई भी सॉरी आपको डायरेक्ट इंटरव्यू होगा, कोई भी आपको ऐसे रिटन एग्जाम इसमें नहीं होना है। बाकी कोई क्वेरी होगी तो आप मुझसे पूछ लेना। बाकी यार इस वीडियो को शेयर करो, चैनल सब्सक्राइब भी कर दो, और मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.